तो दोस्तों आज हम बनाईंगे कच्चा मैंगो बाइट और पक्का मैंगो बाइट से पॉपसी कल या आईस क्रीम जो भी कही है ये खाने में बहुत ज़्याँ लगती है और बनाना तो और भी ज़्याँ आजान है और बच्चों को जो है यह बहुत पसंद आती है तो चलिए बनाते हैं और गर्मी भी आ गई है तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं तो यहां जो है हमने दस रुपे का यहां पे हमने टौफी ले लिया है तो यहां जो हमने पांच रुपे का यह कच्छा मैंगो बाइट लिया है और पांच रुपे का यह पक्का मैंगो बाइट लिया है तो अब जो है इसे हम रैपर से निकालेंगे तो देखिए हमने इसे रैपर से जो है इस तरीके से निकाल करके एक प्लेट में हम रखेंगे तो चलिए मैं सभी को निकाल करके दिखाती हूँ तो देखिए हमने यहाँ पर जो है सभी को निकाल लिया है अब इसे जो हम एक पनी में इसे डालेंगे और किसी पत्थर से जो है इसे हम चूड़ा बना लेंगे तो देखिए हमने सभी टॉफी को जो है यहाँ पे चूड़ा बना लिया है इसी तरीके से जो हम पक्का मेंगोबाइट को भी बना लेंगे तो देखें यहां जो हमने पानी गरम होने के लिए रख दिया था तो इसमें जो हम चार बड़े चमस जो चीनी डालेंगे क्योंकि जब हम इतने पानी में टॉफी डालेंगे ना तो हमारा जो पापसिकल है उसमें मिठास बिल्कुल भी नहीं होगा और यहां जो हम आधा नीबू कारास डालेंगे जिससे की जो खटापन होता है उसे भी ये बैलेंस करेगा तो देखिए इस तरह के से जो हमने चीनी को मेल्ट कर लिया है अब इसमें कच्छा मेंगो बाइट इसमें पानी में डालेंगे और इसे अच्छे से मेल्ट करेंगे तो देखिए हमने जैसे ही कच्छा मैंगो बाइट को पानी में डाला तो कितना अच्छा कलर आया है कच्छा मैंगो बाइट का इसमें जो है हमने कोई भी इसमें फूड कलर एड नहीं किया है तो यहां पर पानी को तब तक पकाएंगे जब तक की पानी का कच्छा पान निकल नहीं जाता है तो अगर यह रेसिपी अच्छी लगे तुम्हें चैनल को लाइक कर दे और सस्क्राइब कर दे जिससे आने वाली हर वीडियो का नॉटिफिकीशन आप सब को मिलता रहे तो देखें यहां जो हमारी कच्छा मेंगो बाइट वाला सीदम जो था वो अच्छे से पक गया है तो यहां जो अवी से हम ठंडा होने के लिए लग देंगे और स्प्रोसेस से अब हम पका मेंगो बाइट भी बनाएंगे तो यहां जो हमने चीनी डाल दिया है और आधा नीबु काडास जालेंगे क्योंकि हमारे पका मेंगो बाइट में भी थोड़ा खतापन होता है तो उसे भी यह बैलेंस से करेगा तो हमने चीनी को अच्छे से मेल्ट कर लिया है तो अब यहाँ पर हम पका मैंगो बाइट डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मेल्ट करेंगे तो यह थंडी चीजों में जो है न मिठास ज्यादा हो तभी अच्छा लगता है तो देखिए यहाँ जो हमें वो कलर नहीं मिला है जो मार्केट में हमें कलर मिलता है तो यहां पर पक्का मेंगो बाइट में थोड़ा सा फूड कलर इसमें हमें अड़ करेंगे जिससे की हमारा पॉपसिकल में जो कलर आए वो बिल्कुल मार्केट जैसे कलर आए यहां पर हम कोई भी इसमें फ्लेवर नहीं डालेंगे क्योंकि इसमें अपना खुद का एक फ्लेवर है आम का तो हमारा सीरम तयार हो गया है तो मैंने इस तरीके से गिलास ले लिया है आप चाहें तो आइसक्रीम मोल्ड भी ले सकते हैं अगर हो तो मैं इसमें इस तरीके से सभी को डाल दूँगी तो देखिए हमने सभी को जो है गिलास में सभी सीरम को डाल दिया है और अम यहां जो है हम इसे आपके पास यदि कोईल पेपर है तो आप उससे इसे कवर कर सकते हैं मेरे पास नहीं है तो मैं इस तरीके की पनी ले रही हूँ और इससे मैं इसे कवर करके और इस पे हम रबट लगा देंगे और इसे जो है हम साथ से आठ घंटे या फिर ओवर नाइट जो है फ्रीजर में इसे हम रखेंगे जहां हम बड़ाप जमाते हैं तो देखिए साथ से आठ घंटा हो गया है और हमारा आइस क्रीम जो है वो अच्छे से जम गया है तो चलिए मैं इसे निकाल करके दिखाती हूं तो देखिए मैंने इसे जो है निकाल लिया है और ये देखिए देखने में कितना टेश्टी लग रहा है तो देखिए हमने यहाँ पर जो काच की ग्लास में जम आया था वो भी अच्छे से जम गया है तो मैं यहाँ पर इसे निकाल करके दिखाती हूं निकालना कितना आसान है आप चाहें तो इसे निकालने के लिए जो है ठंडे पानी में जो है आप इसे रख करके दो मिनट के लिए उसके बाद आप निकाल सकती है लेकिन ये जो है इजीली निकल जाता है तो देखें मैं दूसरा वाला भी निकाल करके दिखाती हूं तो देखिए दूसरा वाला भी कितना इजी ली जो है निकल गया है और मैं आप से ये गिलास वाला तो और भी ज्यादा इजी निकल गया है और ये जो है कप वाला एस्क्रीम को तो आप इसका जो है रैपर इसको हटा दें तो ये और भी आसानी से निकल जाता है तो देखिए हमारा पॉपसिकल जो तयार हो गया है तो अगर ऐसे पी अच्छी लगे तो चैनल को लाइक करे, सस्क्राइब करे और कमेंट करे कैसी बनी है